नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है B.ED EDUCATION channel पर। दोस्तों, आप इमेज देख के ही जान चुके होंगे कि आज की वीडियो में क्या चलने वाला है। तो आज हम जानेंगे ग्रोथ डेवलपमेंट, और ये जो होगा वो BD 101 में पूछा जाता है। किसमें पूछा जाता है? BD 101 में पूछा जाता है। हालांकि OMR based होता है, बट इससे बहुत सारे QUESTION निकलते हैं आके, तो इसलिए ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है नहीं। तो अब आगे बढ़ते हैं टाइम ना खराब करते हुए। देखिए यहाँ पे आप इमेज देख रहे होंगे, इमेज में आपको दिख रहा है एक छोटा सा बच्चा, फिर उसके बाद थोड़ा बड़ा, फिर थोड़ा बड़ा, फिर और बड़ा, फिर उससे ही बड़ा, फिर उससे ही बड़ा, फिर ये हो गया वृद्ध। अब आप इसको जान लें पहले कि ये क्या है। तो देखिए ये जो है ये शैशवावस्था है, ये इसके बाद बाल्यावस्था है। बाल्यावस्था को दो भागों में बांट दिया जाता है, प्रारंभिक बाल्यावस्था और उत्तर बाल्यावस्था। तो ये जो है वो प्रारंभिक बाल्यावस्था है और ये जो है उत्तर बाल्यावस्था है। उसके बाद अगर हम बात करें किशोरावस्था की, तो ये भी किशोरावस्था जो भी है वो भी दो भागों में बांटी जाती है, प्रारंभिक और एक उत्तर। तो देखिए यहाँ पे हम देख सकते हैं ये प्रारंभिक किशोरावस्था है और ये उत्तर किशोरावस्था है। इससे ज्यादा एज के को प्रौढ़ माना जाता है, उससे ज्यादा एज के को वृद्ध माना जाता है। ऐसे करके आप ये अब समझ चुके होंगे जो इसमें दिया गया है। अब ये जो हमारा थोड़ा ऊपर देखेंगे हम कि यहाँ पे जो दिया गया है हमें, ये इसको भी जानेंगे हम। यहाँ पे जो हमें दिया गया है वो कहा जा रहा है गर्भधारण से जन्म तक ये जो अवस्था होती है उसे पूर्व प्रसूति अवस्था कहते हैं, ठीक है नहीं, प्रीनेटल एज, प्रीनेटल एज या प्रीनेटल पीरियड कहते हैं, ठीक है नहीं। अब जन्म से प्रथम 10-15 दिन तक ये शैशवावस्था कहलाती है, ठीक है नहीं, जन्म से 10-15 दिन तक शैशवावस्था होती है। उसके बाद की बात करें तो यहाँ पे बचपन शुरू हो जाता है जो 2 सप्ताह से 2 वर्ष तक चलता है। अच्छा, अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ इसके बाद ये जो दो हिस्से दिए गए हैं ऊपर, यहाँ पे हम देख सकते हैं ये हमारा जो दिया गया पहला हिस्सा प्रारंभिक बाल्यावस्था और ये उत्तर बाल्यावस्था हो गया, और इनसे मिलके बनती है बाल्यावस्था, ठीक है नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं हम कि जो प्रारंभिक बाल्यावस्था है वो 2 से 6 वर्ष तक होती है और उत्तर बाल्यावस्था जो होती है वो 6 से 12 वर्ष तक होती है। इन दोनों को मिला के जो बनता है वो 2 से 12 वर्ष तक की बन जाती है बाल्यावस्था, ठीक है फ्रेंड्स। अब आगे बढ़ते हैं, मुझे लगता है आपको ये समझ में आ गया होगा, और नहीं आया हो तो कमेंट कर देना, मैं फिर से इस चीज़ को दोहरा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आप लोगों को। बाल्यावस्था के बाद हम जाते हैं किशोरावस्था पर, तो वो भी दो भागों में बटी हुई है। जो प्रारंभिक किशोरावस्था है वो 11 से 13 वर्ष लड़कियों में होती है और 14 वर्ष लड़कों में होती है। आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं अच्छे से, है नहीं। फिर उसके बाद यहाँ से 14 से 15 और 20 तक जाएंगे ना, तो वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगी उत्तर किशोरावस्था। अब इन दोनों को मिला के बना दी जाती है किशोरावस्था, यानी टोटल कहा जाए तो 11 से 20 वर्ष तक की किशोरावस्था ही होती है।
और ये किशोरावस्था, इसके बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये जो किशोरावस्था है बहुत ज़्यादा इससे QUESTION बन जाता है। क्या बनता है कि ये जो है बड़े संघर्ष, तूफान और बहुत सारी अवस्थाओं को लेकर, क्योंकि इसी में, इसी अवस्था में बच्चा सोचने लग जाता है, बहुत सारी समस्याएं आने लग जाती हैं उसको, और वो अलग-अलग रास्तों पे निकलना शुरू हो जाता है। अब वो रास्ते कैसे उसको मालूम तो नहीं होता, बट लेकिन निकलना जरूरी है उसको। आपको यहाँ पे बहुत सारे बच्चे मिल जाएंगे, वो आपको नशे के मरीज मिल जाएंगे, यहाँ पे बहुत सारों को इश्क का भूत चढ़ जाता है, बहुत सारे बच्चों को यहाँ पे पढ़ाई अच्छी नहीं लगती, बहुत सारी समस्याएं आ जाती हैं। थोड़ी मेरी लैंग्वेज अभद्र हो गई हो तो माफ़ी चाहूँगा, बट लेकिन यही समस्याएं आती हैं इस किशोरावस्था में। आपको बहुत अच्छे समझाने के लिए इस भाषा का यूज करना पड़ा मुझे, तो आप समझ चुके होंगे किशोरावस्था क्या होती है। अब उसके बाद जो आती है वो वयस्क अवस्था आ जाती है। यहाँ से जो चलेगा बच्चा 21-20 साल से 20 साल तक तो ये किशोरावस्था में रहेगा, उसके बाद की एज से चलेगा प्रारंभिक वयस्कता में, मध्यावस्था में, यानी मध्यावस्था जो होती है ना वयस्कता की ही एक स्टेज होती है। इन दोनों को मिला के अब वो बच्चा जो बच्चा था अब वो यहाँ तक आते आते किशोर हो चुका है और यहाँ पे आते हुए वो वयस्क हो चुका है। इन दोनों को मिला के वयस्कता हो जाती है, उसमें एक अच्छा नागरिक बन जाता है यहाँ पे आके बच्चा। तो अब ये समय देखी जाती है, फिर उसके बाद जो 60 से ऊपर चला जाता है वो हो जाती है उसकी वृद्धावस्था। आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा पूरा चार्ट। तो इसके जरिए आप जान सकते हैं कि AGE MIRICAL कैसे चलता है। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। हम यहाँ से चले और यहाँ तक हमने पूरा कंप्लीट कर लिया और यही आगे दिया गया है, हमने ये शॉर्ट में समझाया, अब बड़े लॉन्ग में समझेंगे। ये आ गई शैशवावस्था। अब ये क्या होती है शैशवावस्था, यहाँ से देख लेते हैं। देखिए ये शैशवावस्था है, इसमें थोड़ा ज़्यादा दिया गया है पढ़ने के लिए, लेकिन ये जो अनुसार है, देखिए आप ये अनुसार पढ़ेंगे ना तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसको तो पढ़ना ही नहीं है, मान लो इसको तो पढ़ना ही नहीं है, कैसे भी नहीं पढ़ना, क्योंकि इसका जो पूरे का जो हिसाब किताब है ना वो इसी भाषा में दे दिया गया है, ठीक है नहीं। तो इसको पढ़ लो तो इसकी कोई जरूरत नहीं पड़ने वाली। तो मैं बता देता हूँ इसमें क्या लिखा हुआ है। इसमें जीवन के पहले 5 वर्षों में ही शामिल किया गया है। किसको शामिल किया गया है? शैशवावस्था को, ठीक है नहीं। यहाँ पे कुछ ज्यादा ही असर दिया गया है शैशवावस्था पे। हाँ, कंफ्यूजन भी बहुत ज्यादा रहती है इस चीज को लेके कि कौन सी शैशवावस्था है, कौन सी बाल्यावस्था रहती है, कौन सी, ये सब चीजें इसमें दी गई हैं। लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे आप ये चित्र देख चुके हैं, इससे आप खुद ही जान सकते हैं कि इतना बड़ा बच्चा कितनी तो शैशवावस्था में आता है। फिर उससे बड़ा जब वो बोलने लग जाता है, चलने लग जाता है, तब वो बालक बनता है, ठीक है नहीं। इससे पहले वो शिशु ही रहता है। कहते ना शिशुओं को, तो शिशु वो कब रहता है? शिशु वो तभी रहता है जब तक वो पैदल नहीं चल पाता, जब तक वो अच्छे से नहीं बोल पाता, चीज़ों को अच्छे से नहीं समझ पाता, उसके अंदर केवल एक ही मात्र भावना रह जाती है, माता के प्रति प्रेम, है नहीं। तो वो जब तक इन चीज़ों में ही लगा रहता है वो शिशु रहता है, शिशु। इसके बाद बाल्यावस्था शुरू होती है, ठीक है नहीं। तो इस चीज़ को बड़ा गौर से समझेंगे, डीपली दिया गया है, थोड़ा पढ़ेंगे इसके बारे में आज, और यहाँ से यहाँ तक आज कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है नहीं। तो इसको भी करने वाले हैं, जो हमारी दी गई है किशोरावस्था, तो इसको भी थोड़ा शॉर्ट में ही कंप्लीट कर लेंगे क्योंकि बहुत सारी स्टेज दी गई हैं, तो जल्दी जल्दी से ख़त्म करते हैं। देखिए यहाँ पे अब अकॉर्डिंग टू the ये कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा आपको अगर ज़्यादा सही से समझना है तो बस ये पढ़ लो आप। यह जीवन की सबसे महत्वपूर्ण काल होता है क्योंकि यह बाल्यावस्था विकास का आधार प्रस्तुत करता है। यहाँ से यहाँ तक खत्म है नहीं। जीवन के प्रारंभ में निर्मित प्रतिमान एवं जन्मजात शक्तियां सदैव बनी रहती हैं। ये जो है ये बस पढ़ लो, काम खत्म हो गया। देखिए ज्यादा नहीं पढ़ सकते हम, हम क्यों नहीं ज़्यादा पढ़ सकते? क्योंकि बहुत सारा दिया गया है इसमें, इतना पढ़ेंगे तो हम तो अपने आप में ही कंफ्यूज हो जाएंगे। तो हमें केवल मेन मेन चीज़ें ही पढ़ लेनी है जिससे हमें प्रॉब्लम ना आए, बस इतना ही करना है। देखिए आपको अवार्ड तो मिलने वाला नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे केवल आपको कंप्लीट करना है, कोर्स कंप्लीट करना है और आपको चीज़ों को अच्छे से समझ जाना, बस इतना ही तो चाहिए आपको। अब इसमें क्या होता है, किसने क्या कहा, आप ये चीज़ों को लेके बैठेंगे ना तो आप कंफ्यूज खुद अपने आप में हो जाएंगे। तो ये कंफ्यूज नहीं होना, हमें केवल कंप्लीट करना है और अच्छे से समझ लेना है कि ये जो इन्फेंसी की जो एज है वो क्या होती है, यानी शैशवावस्था क्या है, बस इसको समझ लें हम, बहुत अच्छे से हमारे कोर्स कंप्लीट होने वाला है, ठीक है नहीं। और ये इसमें लगे रहोगे ना किसने क्या कहा, तो बस कुछ नहीं होने वाला आपका, आपका भगवान मालिक है। देखिए शैशवावस्था की विशेषताएं, ये आपको विशेषताएं दी गई है, बस आपको ये कुछ नहीं पढ़ना इसमें, हिंदी तो बिल्कुल नहीं पढ़नी, बस ये पढ़ना है आपको हेडिंग क्या है। तीव्र शारीरिक विकास होता है यहाँ पे, यानी जो ग्रोथ डेवलपमेंट है बहुत तेजी से होने लगेगा, रैपिडली चलने वाला है यहाँ पे। उसके बाद आगे जो दिया गया है वो यहाँ पे दिया गया है तीव्र मानसिक विकास, यानी सोचने समझने की क्षमता है वो भी बहुत ज़्यादा होती है बच्चों में। ये क्या है, ये क्यों है, ये कैसे है, क्या है, ये कैसे करें, बस बच्चों में यही लगा रहता है, मतलब बच्चे बहुत ज़्यादा QUESTION पूछा करते हैं। आगे कल्पनाशीलता, यानी वो विचार मग्न रहता है, बच्चा जी इमेजिनरी होता है, उसको बाहर की दुनिया से मतलब नहीं होता, वो अपने दिमाग में ही एक दुनिया क्रिएट करने लग जाता है और वही कल्पनाशीलता कहलाती है, ठीक है। मैं जो बता रहा हूँ आप ये समझ लेना, हिंदी पढ़ने में मैं आपको बता रहा हूँ बहुत टाइम लगने वाला है, इसलिए मैं आपको बहुत ही अच्छे से शॉर्ट में समझाने वाला हूँ। कल्पनाशीलता है क्या? देखिए कल्पनाशीलता किसी की कल्पना करना, बच्चा अपनी ही चीज़ों को, जैसे कि मान लो उसने हाथी देखा तो हाथी के लिए वो अपनी कल्पना करेगा, वो नहीं जानता ये हाथी क्या है, कैसे बिहेव करता है, क्या एनिमल है ये, नहीं, लेकिन उसने हाथी देखा, अपनी कल्पना कर ली कि ये इस प्रकार का हुआ। इसीलिए तो बच्चों को कम अनुभवी कहा जाता है, सबसे कम अनुभवी बच्चों को ही कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे वो कल्पनाशीलता में ज़्यादा रहते हैं, वो अपने हिसाब से चीज़ों को चुन लेते हैं कि ये कैसे खिलौने तोड़ देते हैं, क्यों तोड़ देते हैं, क्योंकि वो समझ नहीं पाते कि इससे किस प्रकार से खेलना है। थोड़ा बड़ा बच्चा हो जाता है, वो सीखने लग जाता है। तो आप समझ सकते हैं कल्पनाशीलता इसमें क्या भूमिका निभाती है। उसके बाद, उसके बाद देखेंगे आप, उसके बाद आगे है सीखने की प्रक्रिया में तीव्रता। बच्चा यूं ही बहुत जल्दी से सीख जाता है। आजकल के बच्चों को तो आप इस इस तरह से भी समझ सकते हैं कि बस एक स्मार्टफोन पकड़ा उसने, स्मार्टफोन में कुछ दबाने लग गया, बस चार छह चीजें दबाने लग गया, वो सीखने लग गया। इन चीजों को देखना आपसे अच्छे ही तरह से और अच्छी तरह से और जो बहुत ही जल्दी बच्चा सीख जाएगा स्मार्टफोन चलाना। तो आप यहाँ से ही समझ सीखते हैं, सीखने की प्रक्रिया उसकी तीव्र हो जाती है। तीव्र हो जाती नहीं, होती है। बच्चे ज्यादा बातें करते हैं, यही सीखने की प्रक्रिया से तो है। बेटा मम्मा बोलो तो मम्मा एक बार में सीख जाएगा, वो मम्मा तो दस बार बोल के दिखा देगा आपको, है नहीं। तो ऐसे करके चलता रहता है बच्चों में, ठीक है नहीं। जिज्ञासा, जिज्ञासु होते बच्चों में जानने की इच्छा बहुत ज्यादा रहती है। जिज्ञासा कहते किसको है, जिसमें जानने की इच्छा सबसे ज्यादा रहे, जिज्ञासा, जिज्ञासा यानी जानने की इच्छा, ठीक है नहीं। तो बच्चों में ही सबसे ज्यादा पाई जाती है जिज्ञासा। जिज्ञासा देखिए यहाँ पे मैंने आग अभी पढ़ा ही था कि लो आ भी गया, क्या आ गया कि दोहराने की प्रवृत्ति। देखिए दोहराने की प्रवृत्ति मैंने बताया ना, अभी बच्चा तुरंत दोहराएगा, एक तोते की तरह होता है बच्चा, एक कुएं की तरह होता है बच्चा। अगर आप उसमें जो आवाज निकालना चाहेंगे वो कई बार रिपीट कर देगा उसको। ये ऐसे करके बंद कमरे, खाली कमरे की तरह होता है, बिल्कुल इसमें यही कहना चाहूंगा मैं। तो अब आगे बढ़ते हैं, पर निर्भरता, ये क्या है, ये मेन चीज है, यहाँ पे समझ जाओ इसको। पर निर्भरता यानी बच्चा कुछ अपने हाथों से कुछ अंगों को नहीं चला सकता, वो नहीं जानता कि ये हमारे हाथ किस तरह से भी काम कर सकते हैं। देखिए बच्चा कहाँ से चलता है, बड़ी चीजों से छोटी चीजों की तरफ चलता है बच्चा। कैसे कि वो बड़े-बड़े अंग पहले चलाता है, जैसे कि उसके पैर है नहीं, फिर उसके हाथ, उंगलियां नहीं चलेंगी उसकी लेकिन हाथ चलेंगे। तो वो क्या करता है, देखिए यहाँ पे हम कह सकते हैं, देखिए जो मोटर स्किल होती है वो बड़े से लेके छोटी की तरफ चलती है। तो यहाँ पे बच्चा पर निर्भर हो जाता है, पर निर्भरता होती है बच्चों में। जैसे कि बच्चों में अभी मान लो सुसु पॉटी के लिए बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, तो इस चीज़ के लिए क्या है, पर निर्भरता है। ऐसे करके समझ लीजिए आप, बहुत ही ईजी पैटर्न में, बहुत ही सीक्वेंस में आपको मैं बता रहा हूँ चीज़ें। I hope मैं समझता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ रही होगी। अगर नहीं आए तो आप कमेंट कीजिए, मैं इस चीज़ को दोबारा किसी अन्य टॉपिक में लेके बहुत अच्छे से समझाऊंगा। और अगर आ रहा हो तो इसको लाइक कीजिए और आगे हमारा मोटिवेशन भी जागृत कीजिए, ये तो चाहूँगा ही वही मैं। अच्छा, इसमें अगर बात कर लेते हैं नैतिक भावना की, तो बच्चा बहुत ही मोरल होता है, मोरल सेंस वाला बच्चा होता है, मोरल सेंस वाला बहुत भावुक होता है बच्चा। बच्चे को आप एक बार कस के डांट देंगे तो वो रोने लग जाता है। आप वो जानते हैं नैतिकता बच्चे में बहुत ज़्यादा पाई जाती है। अगर आपको उसको उद्दंडी बनाना है तो आपको उसकी नैतिकता खत्म कर देनी है, तो बच्चा उस चीज में ही ढल जाएगा। अगर उसकी नैतिकता बरकरार रखनी है तो आप उसको संस्कार सिखाएं, बच्चा और ज्यादा नैतिक बन जाएगा। तो बच्चे में नैतिकता पाई जाती है, तभी तो आप बच्चे आप कहेंगे देखिए बेटा ये बड़े हैं, इनके पैर छुओ, तो बच्चा एक दो बार झुकना सीखेगा ना, तो फिर वो अपने ही आप सीख जाएगा कि बड़ों के पैर छुए जाते हैं। अगर बच्चे को हाथ उठाना सिखाएंगे कि बेटा नमस्कार करो, है हाथ उठाना सीखेगा वो थोड़ा, तो बच्चे में देखना, आप देखना ये बहुत ही ज्यादा होती है नैतिक भावना कि बच्चों को ये सीखता है, बच्चे जो सीखते हैं नैतिक चीजें बहुत जल्दी सीख जाते हैं, नैतिक भावना पाई जाती है बच्चों में अच्छी। उसके बाद, उसके बाद आत्म प्रेम भावना। आत्म प्रेम भावना यानी खुद से प्रेम। देखिए बच्चा इतनी नॉलेज नहीं होती बच्चों में कि दूसरों से कैसे बिहेव करना चाहिए। बच्चे क्या होते हैं, अपनी चीजें छीन लेते हैं। बच्चों कभी बच्चों के साथ खेलते हैं ना तो कभी कभार ऐसे रूडली बिहेव करने लग जाते हैं कि बस पूछो मत, एक दूसरे को पीटने लग जाते हैं। तो ये क्या है, उसमें आत्म प्रेम भावना होती है। ये इस चीज को आत्म प्रेम भावना बच्चों में, हर एक बच्चों में पाई जाती है, किसी में कम पाई जाती है तो किसी में ज्यादा पाई जाती है, बस इतना ही फर्क होता है इस चीज का। मैं सोचता हूँ आपकी समझ में आ गया होगा आत्म प्रेम। यहाँ से मैं आपको उदाहरण ली उदाहरण के तौर पर एग्जाम ली समझना समझाना चाह रहा हूँ, जिससे आपकी जो स्किल है ये इसमें समझने के लिए बेटर हो सके। अच्छा, काम प्रवृत्ति, देखिए काम प्रवृत्ति क्या होता है। काम प्रवृत्ति जो होता है बच्चे में लगे रहने की क्षमता, बच्चे में लगे रहने की क्षमता मतलब अगर बच्चा किसी चीज में लग गया, लग गया मतलब वो खेलने में लग गया तो खेलता ही रहेगा थोड़ी देर, अगर रोने में लग गया तो रोता ही रहेगा थोड़ी देर, यानी उसमें काम भावना होती है। काम भावना क्या होती है, किसी चीज को एक थोड़े से लंबे टाइम तक खींचने की क्षमता होती है, ये यही काम करती है काम भावना। बड़ी प्रबलता से होता है कि ये पढ़ लेना आपको, जैसे कि अंगूठा चूसना है नहीं, माता का स्तनपान करना, काम भावना हो जाती है, ये सब इस चीज में आती है। आगे संवेगों का प्रदर्शन, देखो ये जो है इमोशंस बच्चा शो करना नहीं लग जाता है, ठीक है नहीं। आप अगर उसको थोड़ा डांट भी देंगे तो मुंह बनाने लग जाएगा, तीन चार तरह के मुंह बना के आपको दिखा देगा। तो ये यहाँ पे अपने इमोशन बच्चा दिखाने लग जाता है। सो इन तो इस चीज को यहाँ पे आप समझ चुके होंगे। संवेग क्या होता है, संवेग वही होते हैं जो अपने एक्सप्रेशंस होते हैं ना, जैसे कि क्रोध का, क्रोध का कैसे हम आंखों को फाड़ फाड़ के दिखते हैं ना, तो वो क्रोध का एक्सप्रेशन है, है नहीं। चीजों को अचानक से कर जाना तो एकदम स्तब्ध रह जाना, स्तब्ध मतलब एकदम जैसे हैं वैसे ही खड़े रह जाना थोड़ी देर के लिए, आप शौक हो जाते हैं, तो वो सब चीज संवेगों का प्रदर्शन हो जाती है। तो बच्चे में ये चीजें बहुत ज्यादा पाई जाती हैं, इस स्टेज पे तो ज्यादा पाई जाती हैं, ठीक है नहीं। आत्मगौरव, आत्मगौरव यानी बच्चा एकदम आपकी तरह डिमो डिमोटिवेट नहीं हो सकता, बच्चा हमेशा मोटिवेट रहता है। बच्चे को सीखने की हमेशा चीजें जानने की, बच्चे एक बार कर लेते हैं ना तो उस चीज के लिए आप अपने आप को मोटिवेट कर लेते हैं, तुरंत अपने ही आप से मोटिवेट हो जाता है बच्चा। तो आत्मगौरव भी होता है, सेल्फ असिस्ट वो होता है, आत्मगौरव होता है बच्चों में, ठीक है नहीं। अब आगे बढ़ते हैं, साथ खेलने की प्रवृत्ति, ये आपका देखिए साथ खेलने की जो प्रवृत्ति है बच्चों में वो किस तरह की होती है। शैशवावस्था के अंतिम चरण में, इसको हम पढ़ेंगे थोड़ा। शैशवावस्था के अंतिम चरण में बालक अपनी हम उम्र बालकों के साथ खेलना आरंभ कर देता है। ये कब की स्टेज है? ये आपको मैं बता देना चाहता हूँ, ये कब की स्टेज है, ये लास्ट स्टेज है, तेरहवीं स्टेज है। यहाँ पे बच्चा थोड़ा समझदार हो जाता है, चीज़ों को समझने लग जाता है, अब वो अपने साथियों के साथ खेलने लग जाता है। ये स्टेज में इसमें कहा जा रहा है। अब आगे देखेंगे शैशवावस्था में शिक्षा का स्वरूप। तो मैं आपको बता देता हूँ, इन चीज़ों को पहले हम जान चुके हैं, उनसे हम सीख सकते हैं कि बच्चे में काम प्रवृत्ति के जरिए, नैतिकता के जरिए, दोहराने की प्रवृत्ति, जिज्ञासा के जरिए ये सीखने की स्किल्स तो हैं, तो बच्चे में कैसी पाई जाती हैं, ये बेटर पाई जाती हैं। तो इस चीज़ को हम यहाँ पे और अच्छे से जान लेते हैं, बहुत ही अच्छे से जानेंगे यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है ये। अब मैंने पहले ही से हेट करता हूँ मैं अनुसार अनुसार से, मैं आपको बता देता हूँ, चाहता हूँ ये कंफ्यूजन वाली चीज़ें हैं, आपका फ्यूज उड़ा देंगे ये, बस आपको पढ़ना है तो वो मेन चीज़ है। देखिए ये क्या है, वैलेंटाइन ने इस काल के आदर्श काल अवस्था माना है, बस इस काल को यहीं से समझ जाइए। वैलेंटाइन ने क्या कहा है, इस काल को आदर्श काल कहा है। बस आगे बढ़ते हैं। शैशवावस्था में बालक के शारीरिक एवं मानसिक विकास का आधार उसे शिक्षा प्रदान प्रदान करनी चाहिए। मतलब क्या है इसमें, देखिए शारीरिक और मानसिक विकास के आधार पर उसका शारीरिक विकास कैसा है। बच्चा देखो आपको लग रहा है दुबला पतला है और एक बच्चा फैटी है, तो यहाँ पे इन चीज़ों में फ़र्क हो जाता है कि उसकी जो मोटर स्किल्स होंगी वो लो वो लो होंगी और जो उसकी मोटर स्किल्स होंगी मोटे बच्चे की वो ज़्यादा होंगी। देखिए मोटा बच्चा ऐसा नहीं फैटी होगा तो उसमें बीमारियाँ होंगी, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए जो बच्चा स्वस्थ होगा उसका शरीर अलग ही दिख जाता है और जो अस्वस्थ होगा उसका अलग ही दिख जाता है। तो आप ऐसे एक तरह से एक सीक्वेंस में आप नहीं पढ़ा सकते, उनको अलग अलग हिसाब से ही सिखाना चाहिए, बच्चों को बताना चाहिए, ठीक है नहीं। अब आगे बढ़ते हैं पालन पोषण। पालन पोषण के लिए यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि शारीरिक विकास की तीव्रता के कारण माता पिता एवं अध्यापक उसके स्वास्थ्य का पूरा ध्यान देना चाहिए। ये तो आपको भाई आपके लिए ही है, आपको ध्यान देना है इस चीज़ के लिए। स्वच्छ वातावरण होना चाहिए बच्चे के लिए। और आपको क्या है, ये यहाँ पे क्या क्या है, स्नेहपूर्ण व्यवहार होना चाहिए। ऐसा नहीं कि डांट फटकार के आप चीज़ें नहीं सिखा सकते बच्चों को, बहुत ही प्यार से सिखा सकते हैं। जिज्ञासा की संतुष्टि, उससे जानने की संतुष्टि कराइए आप, वो क्या जानना चाह रहा है, बच्चा बोल नहीं पा रहा है तो उसके इशारों को समझिए, एक्सप्रेशंस को समझिए, यानी उसको जो चीज़ वो सीखना चाह रहा है, वो कहना चाह रहा है, आप उसकी चीज़ को अंदर से बाहर बाहर लेके आए। यानी वो किसी चीज़ की तरफ इशारा करते हुए उसको जानना चाह रहा है तो आप उसको बताएं कि बेटा ये चीज़, तो वो तुरंत आप जैसे कि मान लो उसने एक हैंड फैन देखा, हैंड फैन यानी जो अपने गांव देहात में बना देते हैं ना हाथ वाला पंखा, तो इसने ये देखा, तो अब बच्चा क्या उसको पकड़ के इधर उधर करने लग जाएगा। तो कभी आप क्या करेंगे, इस पंखे को लें आप थोड़ा घुमा के दिखाएं बच्चे को, तो बच्चा क्या करेगा, इसको घुमाने का प्रयास करने लग जाएगा।
ऐसा करने से उसकी जो सीखने की क्षमता है, वो जिज्ञासा जो है वो शांत हो गई। अब आप, आपने उसको घुमा के दिखा दिया तो बच्चा बस उसमें ही लगा रहेगा, काम प्रवृत्ति भी इसी में आ जाती है। अच्छा, अब व्यक्ति यहाँ पे देख सकते हैं हम व्यक्तिगत भिन्नता पर ध्यान, यानी हर एक बच्चा या सभी बच्चों की तरह नहीं होता, कुछ बच्चे भिन्न भिन्न भी पाए जाते हैं जिनके विकास में भी भिन्न भिन्न गति होती है। ऐसा करके आपको उसको भिन्नता दिखाई जाती है बच्चों में, ऐसे करके। अब अच्छी आदतों का निर्माण के अवसर, देखिए अच्छी आदतों का निर्माण का अवसर कभी मिलेगा जब आप बच्चे को बहुत ही नैतिक बनाएंगे। नैतिक बनाएंगे तो अच्छी आदतें आएंगी उसमें, और अनैतिक बनाएंगे तो बुरी आदतें। आप गाली देने लगे जाओ, बच्चा तो गाली देगा ही, है नहीं। अब उन्हीं गालियों पर आप शुरुआत से कंट्रोल करेंगे, बच्चा गाली नहीं देगा, बच्चे को अच्छी चाहिए सीखने के लिए मिल सकती हैं। यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे नीचे जो दिया गया है सामाजिक भावना का विकास, तो सामाजिक भावना का विकास तभी होगा जब बच्चा आप लोगों के पास उठेगा बैठेगा, बच्चा आपके साथ साथ आपकी जो संबंधी हैं उनके साथ, जैसे कि बच्चा बच्चों के साथ भी बैठना चाहिए, बच्चा आपके साथ भी बैठना चाहिए, बच्चा जो बुजुर्ग हैं उनके भी साथ बैठना चाहिए, तो उसका सामाजिक जो भावना का विकास होने लग जाएगा, वो चीज़ें सीखने लग जाएगा, किससे कैसे बिहेव करते हैं वो सब कुछ सीखने लगेगा धीमे धीमे। आप एक साथ विद्वान नहीं बना सकते किसी चीज़ को, ठीक है नहीं। कर्म इंद्रियों एवं ज्ञान इंद्रियों का विकास तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। कर्म इंद्रियां जो होती हैं वो काम करने वाली इंद्रियां होती हैं, ज्ञान इंद्रिय जानने जिज्ञासा जानने की इच्छा प्रकट करने वाली इंद्रिय होती हैं, आंख नाक कान मुंह त्वचा ये सब क्या होती हैं, ये आपकी ज्ञान इंद्रिय होती हैं। कर्म इंद्रिय हाथ पैर और बहुत सी कुछ ये कर्म इंद्रियां होती हैं, इनका विकास होने लग जाता है बच्चे के, है नहीं, बाल्यावस्था में। अब देखिए बाल्यावस्था सॉरी शैशवावस्था में, अब बाल्यावस्था नीचे देख लेते हैं, बाल्यावस्था दिया गया है। ये जो AGE MIRICAL है ये क्या है, ये छह से बारह वर्ष का है, बाल्यावस्था कहलाता है, ठीक है नहीं। बाल्यावस्था में ये कोलर ब्रुश ये आपको नहीं पढ़ना, ये नहीं पढ़ना, अनोखा काल है, हाँ ठीक है, ये चीज जान लो, अनोखा काल है ये, है नहीं। और वो कैसा था, वो बहुत ही कैसा काल था, आदर्श काल कहा जाता है, ये अनोखा काल कहा जाता है। देखिए ये अनोखा काल है, शैशवावस्था आदर्श काल है। अब इसके बाद जो जो कोई काल आएगा वो तूफान का होगा, तूफान का काल, तनाव का काल, संघर्ष का काल, यानी वो क्या होने वाली है, आपकी किशोरावस्था होने वाली है। इसके बाद किशोरावस्था आने वाली है, ठीक है नहीं। तो अब आप देखिए आगे क्या है, इसमें यहाँ से नहीं केवल ये देखना है, कुपोषण किसी एक चीज को देखिए हम ऐसे नहीं ले सकते, ये यहाँ से क्या दिया गया बस इतना ही पढ़ लेते हैं हम यहाँ से। देखिए आपको नीचे लाइन ना मिले तो बस केवल ऊपर पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। शैशवावस्था और किशोरावस्था के मध्य की अवस्था बाल्यावस्था कहलाती है, खत्म। इतना ही पढ़ना है केवल बस कि जो किशोर शैशवावस्था है और किशोरावस्था है, इन दोनों के जो बीच में आएगी वही बाल्यावस्था होगी, बात खत्म हो जाती है यहीं पे। शैशवावस्था पूर्ण करने के पश्चात बालक बाल्यावस्था में प्रवेश कर जाता है, यानी शैशवावस्था के बाद बाल्यावस्था आने वाली है, बात खत्म हुई यहीं पे, इतना ही ठीक है। कुछ ज्यादा देखिए, ज्यादा समझने की इच्छा जब हो तो आप इनको पढ़ लीजिए, लेकिन आपको ये नहीं पढ़ना कि ये किसने कहा, किलपैट्रिक ने कहा, तो आप फिर कंफ्यूज हो जाएंगे। बाल्यावस्था में प्रतिद्वंद्वता का काल माना जाता है, प्रतिद्वंद्वता का काल आप ये समझ लीजिए बस प्रतिद्वंद्वता का काल है, प्रतिद्वंद्वता आ जाती है इस काल में। और किलपैट्रिक ने कहा ये तो कुछ कहने की भी जरूरत नहीं है आपको, बस केवल प्रतिद्वंद्वता सीख लीजिए आप।
ठीक है नहीं। अब उसके बाद किशोरावस्था है, किशोरावस्था में क्या है, बारह से अठारह वर्ष तक की उम्र किशोरावस्था में आ जाती है। और ये जो यहाँ हम पढ़ेंगे, यहाँ से पढ़ेंगे, सामान्यतः इस काल में बारह से अठारह वर्ष तक मानी जाती है, लेकिन पूर्ण लिंग, जलवायु प्र, प्रजाति ये यहाँ से पढ़ेंगे हम। जब, जब यह पूर्ण रूप से लिंग, जलवायु, प्रजाति और व्यक्ति के स्वास्थ्य पर निर्भर करती है। ये किशोरावस्था में ये सब चीज़ों की ज़्यादा गुण पाया जाता है, यानी इन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। किशोरावस्था शारीरिक परिपक्वता की अवस्था मानी जाती है। यहाँ पे जो बॉडी होती है वो बॉडी स्किल्स बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, अच्छे से निखर के आती हैं। बच्चा हर चीज़ों को एकदम, जैसे कि यहाँ तक आते आते बच्चा कुछ चीज़ें नहीं यूज़ कर पाता था, जैसे कि मान लीजिए हाथ पैर चलाना सीख गया शैशवावस्था में, उंगलियों को चलाना सीख गया, अब वो किसमें, बा, बाल्यावस्था में, तो किशोरावस्था में उसका हैंड राइटिंग यहाँ पे बहुत ही बेस्ट होने लग जाएगा। ऐसे करके किशोरावस्था में चीज़ों को अच्छे से यूज़ करना आएगा उसको, है नहीं। यहाँ पे हड्डियों में दृढ़ता आ जाती है, है नहीं, अत्यधिक भूख के अनु का अनुभव होता है, ठीक है नहीं, बच्चा अच्छे से खाने लग जाता, पीने लग जाता है, उसका शरीर परिपक्व होने लग जाता है। यहाँ पे बस इतना ही है आपको किशोरावस्था में। अब यहाँ से ये इसकी जो कुछ चीज़ें रह गई मैं आगे कराऊंगा, लेकिन उससे पहले हम एक चीज़ और सीख जाते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और जान लेते हैं, जैसे कि अगर हमारा विकास है तो विकास के कितने आयाम होते हैं, विकास जो जो डेवलपमेंट है वो कितनी चीज़ों से होके निकलता है। यहाँ पे ये चीज़ें समझ जाइए, आप ये सीख लें। तो देखिए विकास के आयाम, बस इतना ही ये, ये जो समझना है, ग्राफ ही आपको अच्छे से समझ लेना है, इस चीज़ से ही क्लियर हो जाएगा। जो विकास के आयाम है, शारीरिक विकास, गत्यात्मक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास, संवेग और नैतिक विकास, ये जो तीन इधर हैं, तीन इधर हैं, छह विकास होते हैं पूरे टोटल। इन चीज़ों से ही होता है पूर्ण विकास, ठीक है नहीं। अब देखिए शारीरिक विकास में तो जो बॉडी डेवलपमेंट है वो आ गया, गत्यात्मक एवं क्रियात्मक यानी जो काम करने की जो स्किल्स हैं वो इसमें आ जाती हैं। मानसिक सोचने समझने की, सामाजिक लोगों के पास उठने बैठने की, लोगों को समझने की, संवेगों का विकास मतलब इन चीज़ों को आप मतलब आप इंटरव्यू देने गए तो किस तरह से एक्सप्रेशंस देंगे, दुख में कैसे एक्सप्रेशंस देंगे, सुख में कैसे देंगे, हंसी में कैसे देंगे, और यहाँ पे किसी का प्रोग्राम चल रहा है या मतलब कोई अच्छी पार्टी वगैरह चल रही है तो उसमें कैसे एक्सप्रेशंस देंगे आप, ये सभी संवेगात्मक विकास में आ जाता है। नैतिक विकास में चीज़ों को अच्छे से जानना कि अच्छों के साथ अच्छा और बुरों के साथ बुरा किस तरह से किया जाता है, ये सब नैतिक विकास में आ जाता है। तो वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं, लेकिन एक ज़रूर कहना चाहेंगे आपसे कि अगर वीडियो आपको थोड़ी भी नॉलेजेबल लगती है हमारी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमसे जुड़े रहेंगे आप, तो आपका B.ED मेरे हिसाब से तो लगता है सेवेंटी परसेंट प्लस जाने वाला है। और इन चीज़ों को मैं आपको अच्छे अच्छे से बताता रहूँगा, और अगर आपको समझ में नहीं आता, मैं फिर से कहना चाहूँगा, अगर समझ में नहीं आता तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं चीज़ों को और अच्छे से नेक्स्ट वीडियो में लेके आया करूँगा।
और बस यही कहना चाहूँगा भाई, और फैला दो इस वीडियो को जितना आप लोगों को, जैसे कि कोई अच्छा लगता है उसके लिए अगर आपको डालना है और आपको नॉलेज उसको भी देनी है तो भाई और मैं कहूँगा शेयर भी कीजिए और हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब भी कीजिए। बस यही है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत जल्दी आएगा। अब तो रोज़ाना शायद आपको डेली वीडियोस मिल जाया करेंगे, और डेली नहीं तो दो तीन दिन के गैप पे तो मिल ही जाएंगे, पक्की बात है ये। आप देखिए कल डाला था मैंने वीडियो, आज डाल रहा हूँ, और आज डालने के बाद फिर मैं कल से डालूंगा। तो ऐसा है, ये तो रेगुलर आएंगी ही आएंगी वीडियो, और अगर रेगुलर नहीं आती हैं तो एक दो दिन का गैप हो जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको रोज़ाना डेली वीडियो मिलने वाले हैं, आपको ये डेली चैनल चलने वाला है। आप हमसे अब अच्छी तरह से जुड़े रहेंगे। कोई भी आपको अगर प्रॉब्लम आती है किसी भी सब्जेक्ट में, देखिए हाँ मैं आपको और बता देता हूँ, तो आपको समस्या आती है कब, जब आप देने जाते हैं, आपका प्रैक्टिकल वगैरह होता है तब, तो मैं आपको बता दूंगा किस तरह से फाइल्स बनाए जाते हैं। इसी वीडियो, इन्हीं वीडियो के जरिए पूरा फुल टू लेक, छोटी सी लेके बड़ी चीज़ों तक सब समझाएंगे हम आपको इसमें। और B.ED में आपको 70% प्लस आपको जिम्मेदारी हमारी है। आप फिक्र मत कीजिए, हम हैं तो क्या गम है, फिक्र मत कीजिए आप इस चीज़ के लिए कि किस तरह से पढ़ना है। आपको बस ये चीज़ देखनी है कि हम क्या डाल रहे हैं, उसको पढ़ना है। आप बुक्स मत लीजिए, आप मॉडल मत लीजिए, आप कुछ मत लीजिए, आप हम पर भरोसा कीजिए। हम आपको कहते हैं, आप अगर मॉडल लेंगे तो भी उसमें यही लिखा होगा, आप बुक्स लेंगे तो उनमें भी यही लिखा होगा। वो चीज़ें हम आपको पहले ही शॉर्ट में करा दे रहे हैं, तो उन चीज़ों में पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। हाँ मैं एक और चीज़ बता देता हूँ, जैसे कि अगर आपको चाहिए B.ED के पेपर्स, तो पेपर्स भी मैंने डाल रखे हैं। मेरा ब्लॉग जो है वो मैंने लिंक पिछले वीडियोस में दे दिया है, और शायद मैं इस वीडियो में भी दे सकता हूँ। देखिए लिंक विंक में देने में क्या कुछ प्रॉब्लम नहीं होती, बट ये है थोड़ा जल्दी से डाल देते हैं वीडियो, इन चीज़ों में मॉडिफाई नहीं कर पाते, इसलिए आप लोगों को नहीं मिल पाती चीज़ें। लेकिन हाँ, हमने पिछली वीडियोस में आपने लिंक दिए हैं, उनमें से आप अपने पेपर्स जो हैं जैसे हैं, आपको एक एक पेज स्कैन करके डाला गया है, आप उनको देख सकते हैं अच्छे से, अच्छे से आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिस सेट भी प्रोवाइड कराने वाला हूँ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, कुछ भी नहीं देना आपको, बस लगन से पढ़ना है आपको। 70% प्लस लेके आने हैं। अगर आपके 70% प्लस आएंगे तो हाँ, एक और चीज़ मैं बता देता हूँ, मेरा एक नया चैनल आ चुका है टेट प्रिपरेशन। आपको मैं बता देना चाहता हूँ ये टेट क्या होता है, टीचिंग एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है। यहाँ से ही बनते हैं आप सरकारी टीचर। तो सरकारी टीचर आप बनना चाहते हैं तो टेट प्रिपरेशन चैनल है मेरा, उस पर आप जुड़ें और उस पर आप जुड़ें। उसके बाद मैं आपको बता देना चाहता हूँ, उस पर मैं चाहे वो कोई सा भी टेट सही, आपका यूपी टेट सही, एच टेट सही, सी टेट सही, आपको सभी टेट की वहाँ पे वीडियोस मिल जाएंगी। अभी वो शुरू ही किया है, इसीलिए मैं आपको लिंक को प्रोवाइड करा दूंगा इन्हीं में। और हाँ, एक और चीज़ कहना चाहूँगा कि जो B.ED जो फर्स्ट ईयर कर चुके हैं बच्चे, अभी देखा होगा कोरोना की वजह से सभी बच्चों का फर्स्ट ईयर तो बिल्कुल क्लियर हो चुका है। तो वो इस बार जो भर्ती आएगी, इस बार जो आप यूपी टेट दे सकते हैं, आप इस बार you UP TET के बाद आप रीट भी दे सकते हैं। रीट में भी आ, कल परसों नोटिफिकेशन आया था, उससे मैंने पढ़ा तो उसमें भी रीटेट को कर दिया गया है, वो सॉरी रीट रीट को भी कर दिया गया है एलिजिबल। आप B.ED करे हुए हैं तो आपको देखिए बीटीसी वालों के लिए होता था पहले ये, बीटीसी है, डीएलएड, ये सब इन सब लोग के लिए होता था ये है, डाइट वगैरह किए होते थे उनके लिए, लेकिन अब ये जो है B.ED वालों के लिए भी दे दिया गया है। तो इस बार देख लेना कंपटीशन हाई होने वाला है, बहुत ज़्यादा कंपटीशन हाई होने वाला है, क्योंकि B.ED वाले बच्चे जब आएंगे ना तो कसम से 18 लाख लोग बैठने वाले हैं इस बार। 18 लाख में आप वो हीरे होंगे जो आप पढ़ के बाहर निकलेंगे, ठीक है नहीं। तो मैंने उस चैनल को भी प्रोवाइड करा दिया है, आप अगर उससे भी जुड़ना चाहें तो आपकी इच्छा है, आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और आपको नॉलेजेबल वीडियो वहाँ पे भी मिलते रहेंगे। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नमस्कार, ठीक है।